आप सांसद संजय सिंह का ED-CBI पर कड़ा प्रहार, हिटलर से क्यों की ED की तुलना।
मैं पूरे देश को यह बताना चाहता हूं कि Enforcement Directorate यानी कि ED कैसे इंफोर्सिंग डिक्टेटरशिप बन गया है, कैसे तानाशाही पूर्ण रवैया अपनाए हुए है, इसका एक एक करके आपके सामने आज खुलासा करूंगा। ED जो देश की सबसे ताकतवर जांच एजेंसी के रूप में आप सबके सामने प्रस्तुत की जाती है, वो किस तरह से जांच करती है, किस तरह से लोगों को प्रताड़ित करती है, किस तरह से उनके परिवारों को प्रताड़ित करती है, और तो और जिसके कारण आज मैं ये पीसी कर रहा हूं, एक व्यक्ति को कहा गया तेरी बेटी कॉलेज कैसे जाएगी हम देखेंगे। बेटी को धमकी, पत्नी को धमकी, बूढ़े मां बाप को धमकी, मारना पीटना प्रताड़ित करना और उसके बाद जबरन बयान लेना। यह मैं नहीं कह रहा हूं, यह न्यायालय के सामने उन लोगों के बयान है जिनसे जबरन मारपीट करके उनके परिवारों को धमकी देकर उनसे बयान लिया गया। और मैं एक एक करके नाम पढ़ रहा हूं। यह पहला नाम है चंदन रेड्डी का। यह चंदन रेड्डी हाई कोर्ट में पिटीशन करते हैं, माननीय उच्च न्यायालय में याचिका दाखिल करके यह बताते हैं कि ED ने इनको मारा, इनको पीटा, इनके परिवार को धमकी दी और कहा जैसा हम कहते हैं वैसा लिख, वरना तेरे परिवार का वो अंजाम करेंगे तो कहीं मुंह दिखाने लायक नहीं रहेगा। दूसरा, अरुण पिल्लई। अरुण पिल्लई वो शख्स है जिसकी पत्नी को, बेटी को, परिवार को धमकाया गया, डराया गया। ED ने बयान लिया और बयान लेने के बाद यह शख्स कहता है, न्यायालय में लिखकर देता है, माननीय न्यायालय के सामने कहता है मुझसे जबरन झूठा बयान ED ने लिया। मनीष सिसोदिया जी के पीएस रिंकू, आप जानते हैं कानून में नियम है, किसी को भी बुलाओ, नोटिस दो, पूछताछ करो, कैमरे में पूछताछ करो और सारी जानकारी ऑन पेपर रखो।
ED हवाई डिपार्टमेंट हो गया है। फोन करता है, बुलाता, आजा बैठ इतने घंटे, जा घर जा, फिर आजा बैठ सुबह से शाम तक, फिर घर जा। आप गुंडागर्दी करके, धमका के, डरा के, कान के पर्दे फाड़ के, तेरी बेटी कॉलेज कैसे जाएगी, इस तरह का बयान देके जांच कर रहे हो। देश की संसद में अब मुझे ये सारे मामले उठाने का अवसर मिल गया। मैं विशेषाधिकार समिति के सामने इन ED के अधिकारियों को बुलाने के लिए आज ही ये सारे कागजात प्रस्तुत करूंगा कि ED के इन सारे अधिकारियों को बुलाया जाए। विशेषाधिकार संसद की विशेषाधिकार समिति के सामने मैंने जो मामला पार्लियामेंट में उठाया था, उन आरोपों को ये सारे कागजात सौ प्रतिशत, मैं तो कहूंगा सौ प्रतिशत से ज्यादा सिद्ध करते हैं कि ED राजनीतिक दबाव में जबरन झूठा मामला बनाती है, सरकारों को बदनाम करती है।